नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, कॉस्मोस की ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, अपन करंट जीके पढ़ रहे हैं। यहाँ पर करंट जीके में आपने पिछली भी वीडियो देखी होगी, अपन एक एक टॉपिक लेकर के नहीं आ रहे। और आज अपन जो इस चित्र के माध्यम से आपको पता लग रहा होगा कि क्या पढ़ने वाले हैं, तो वो आपको नज़र आ रहा होगा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। तो आज अपन किसके बारे में जानकारी लेंगे? विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के बारे में जानकारी लेंगे। चलने दो सर, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, तो आपको ये चित्र से पता लगा होगा, आपको ये नाग नामक मिसाइल दिख रही है, नाग मिसाइल दिख रही है। इससे आपने क्या अनुमान लगाया कि इस नाग से इसका कोई न कोई परीक्षण हुआ होगा। चलो, अभी किया गया है नाग मिसाइल का परीक्षण। आपको पता होना चाहिए कि कब किया गया था, कहाँ पर किया गया था, तो इसकी भी अपन जानकारी लेंगे कि नाग का परीक्षण। अगर अपन इससे बात कर सकते हैं कि इसका जो परीक्षण होगा वो 99% राजस्थान में होगा, और राजस्थान में भी कहाँ पर होगा, पोखरण में होगा। तो अपन इसके बारे में भी जानकारी देखेंगे। इधर देखिए, आपको ये चित्र से पता लग रहा है कि हमारे जो वैज्ञानिक हैं वो पूरे वर्ल्ड में एक दूसरे के साथ में मिलकर के नहीं चलते हैं, भाईचारे के साथ चलते हैं। आप सभी को भी इसी प्रकार से चलना चाहिए, जिससे कि राष्ट्र सबसे बड़ा जो हित होता है वो राष्ट्र सर्वोपरि होता है। तो आपने भी देखा है कि यहाँ पर अगला आपको ये दिख रहा है, ये आपको ब्रह्मांड दिख रहा है, जितनी भी आकाश गंगा, ग्रह उपग्रह, जितने भी आपको इस चित्र से, तो इनके बारे में भी अपन जानकारी लेंगे। और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी इस प्रकार का टॉपिक है कि हर प्रतियोगी परीक्षा में, चाहे वो SSC CGL हो, चाहे 10+2 हो, चाहे रेलवे वाली कोई एग्जाम हो, चाहे SSC GD की कोई एग्जाम हो, या इसके अलावा कोई आर्मी वाली जिसमें पुलिस वुलिस जो भी आती है आपके CISF वाले, उन सभी में इसके प्रश्न आते हैं। तो देखिए, प्रश्न नंबर 1 पर पहुंचेंगे। मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, एक एक प्रश्न जल्दी से क्लियर करते जाएंगे। प्रश्न नंबर 1, दुनिया का सबसे बड़ा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जहाज कौन सा है जो हाल ही में आया है? तो फेल्सपार 400 आया है, MB 700 आया है, फेल्सपार 300 आया है, और सुपर कौन सा आया है? 1000 आया है। आपको पता लग गया कि सर सुपर 1000 ये तो इसका हो ही नहीं सकता, ये तो कंप्यूटर वाले हैं। चलो ये भी ठीक है। MB वाला आप कहेंगे कि साहब ये भी इसमें वर्तमान में नहीं है, तो अपन को दोनों से पता लगा कि या तो ये मैफलवार कौन सा होना चाहिए, 400 होना चाहिए, और मैफलवार कौन सा होना चाहिए, 300 वाला होना चाहिए। तो अपन से यहाँ से पूछा गया दुनिया का सबसे बड़ा, तो दुनिया का सबसे बड़ा अब तक कौन सा आया है? तो मैफलवार कौन सा आया है, 300। आप इसका फोटो देख सकते हैं। ये इस प्रकार का है कि अगर इसे कोई भी पनडुब्बी डुबाने में क्या है, सक्षम नहीं है अभी। तो वर्तमान में वर्ल्ड का सबसे बड़ा जो इंटेलिजेंस जहाज है उसका नाम है मैफलवार कौन सा, 300। इसको अच्छे ढंग से याद रख लेंगे विद्यार्थियों, क्योंकि ये पहले भी आपसे पूछा गया था, पहले अपन ने 200 वाला पढ़ा होगा, कभी आपने पढ़ा होगा, अब की में अपन कौन सा पढ़ रहे हैं, 300 वाला। आगे ये भी कहा गया है कि हम आगे 400 भी लेकर के नहीं आएंगे, तो अगर 400 वाला आएगा तो उसके बारे में अभी तक कोई नहीं आया है। और दुनिया का सबसे बड़ा तो कौन सा है, मेफलवार कौन सा, 300 है। अगले प्रश्न पर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने, हाँ जी, हाल ही में वैज्ञानिकों ने मिल्की वे तो आप जानते हैं कि ब्रह्मांड की बात चल रही है, मिल्की वे आकाशगंगा के सबसे छोटे ज्ञात ब्लैक होल आपको नजर आ रहा होगा, चित्र में देखेंगे ये कॉस्मोस लिखा हुआ है। आप COSMOS coaching से ही ये वीडियो देख रहे हैं और कॉस्मोस का शाब्दिक अर्थ जो होता है वो होता है ब्रह्मांड। क्या होता है? ब्रह्मांड होता है। क्या होता है? ब्रह्मांड। और आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जो छोटे छोटे ये दिख रहे हैं, इनमें अपन से जो छोटे छोटे दिख रहे हैं इसको ही कहा गया है क्या, ब्लैक होल कहा गया है, जिसकी खोज का नाम क्या नाम दिया गया है, तो आपको उसमें याद रखना है यूनिफॉर्म नाम दिया गया है। प्रिय विद्यार्थियों बहुत अच्छा प्रश्न है। यूनिफॉर्म, यूनिकॉर्न, स्पुतनिक और आर्यभट्ट आपको पता होना चाहिए हाल ही में, तो दोनों तो अपन के कट हो चुके हैं क्योंकि ये तो आपने पहले भी पढ़ लिए, क्योंकि स्पुतनिक भी पढ़ लिया था, आर्यभट्ट भी पढ़ लिया था। आर्यभट्ट भारत द्वारा छोड़ा गया प्रथम उपग्रह भी था। तो अपन से यहाँ पर पूछा गया ये दोनों तो उपग्रह है, तो अपन से क्या पूछा है, ब्लैक होल पूछा है। यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म तो एक ड्रेस होती है, तो ये प्रश्न तो हो ही नहीं सकता। तो कौन करना है अपन को, यूनिकॉर्न करना है। इसका आंसर कौन सा है, बी वाला ऑप्शन है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, अच्छे ढंग से पढ़ेंगे। आकाशगंगा में सबसे छोटे ब्लैक होल, करंट जीके का प्रश्न है, उसका नाम है यूनिकॉर्न। क्या है? यूनिकॉर्न, नहीं कि यूनिफॉर्म। और यूनिकॉर्न के ऊपर आपने देखा होगा कई प्रकार के प्रश्न आ भी चुके हैं। आपसे ऐसे भी आ सकता है कि यूनिकॉर्न क्या है, तो आपको करना है आकाशगंगा का सबसे छोटा क्या है, ब्लैक होल है। इस प्रकार के प्रश्न आपको नई करंट जो भी भविष्य में आएगी, हो सकता है एक महीने बाद जो भी आए उसमें इस प्रकार का प्रश्न आएगा, क्योंकि ये लेटेस्ट प्रश्न है। तो अगले प्रश्न पर अपन पहुंचते हैं। तीसरा प्रश्न आपके सामने। अगला प्रश्न, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो आपको लाइक करना है और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर भी करना है। हाल ही में तमिलनाडु, आपको पता होना चाहिए तमिलनाडु कहाँ पर है, दक्षिण भारत में। हाल ही में तमिलनाडु राज्य में खोजी गई नई चींटी की प्रजाति, आपको इस चित्र से भी पता लग रहा है, इस इमेज से भी पता लग रहा है कि ये क्या है, चींटी है। हाँ, ऐसा नहीं है कि आपको बंदर नजर आ रहा हो, क्या आ रहा है, चींटी नजर आ रही है। तो देख सकते हैं आप चींटी। अब आपको प्रश्न क्या पूछ रहा है, सबसे बड़ा प्रश्न पे ध्यान देंगे, इमेज की ओर कम ध्यान देंगे। हाल ही में तमिलनाडु राज्य में खोजी गई नई चींटी प्रजाति का नाम किसके नाम पर रखा गया है? प्रश्न बहुत शानदार है। और अभी आपने देखा होगा कि यूपी में जो टीचर की एग्जाम लगी थी उसमें भी इस प्रश्न को पूछा गया था।
तो विद्यार्थियों, आपके एसएससी वाले जितने भी हैं इसमें आ सकता है, अभी आपने अखबार में भी इस प्रश्न को पढ़ा होगा। और इसमें कौन सा है, नरेंद्र मोदी के नाम पर रखा गया है, एम वेंकैया नायडू के नाम पर रखा गया है, हरिवंश नारायण के नाम पर रखा गया है, या प्रोफेसर अमिताभ जोशी के नाम पर रखा गया है। तो सबसे पहले तो अपन को यहाँ ये पता होना चाहिए कि चींटियों पर अध्ययन कौन कर रहा है। तो चींटियों पर अध्ययन नरेंद्र मोदी तो कर नहीं रहा, क्योंकि ये तो संसद में वर्तमान में मानसून सत्र ले रहा है। चलिए सब बहुत अच्छी बात है। एम वेंकैया नायडू ये राजनीतिज्ञ है, हरिवंश नारायण ये भी राजनीतिज्ञ, तो तीनों तो हो ही नहीं सकते। जबकि अपन के कौन सा, अमिताभ जोशी। और विद्यार्थियों ये प्रश्न सेम टू सेम इसी प्रकार से, इसी प्रकार वाला एक ही ऑप्शन आपके प्रतियोगी परीक्षा में आ भी चुका है और भविष्य में आएगा भी। चलिए अगला प्रश्न। हाँ जी, ये प्रश्न ये सबसे शानदार है और आपको इसके बारे में पता भी लग रहा होगा। ये भारत का गौरव है और राजस्थान का भी गौरव है। तो आप इसमें देख सकते हैं 27 अक्टूबर 2020, 27 अक्टूबर 2020 टैंक रोधी, टैंकों को नष्ट करने वाली जो मिसाइल का है अंतिम परीक्षण राजस्थान के पोखरण, राजस्थान के कौन से पोखरण, पोखरण आपको पता होना चाहिए जितने विद्यार्थी है, पोखरण कहाँ पड़ता है, जैसलमेर में पड़ता है। और आपसे कहेंगे कि साहब संपन्न हुआ है जिसका नाम है, सबसे पहले तो यहाँ ये पढ़ेंगे कि राजस्थान में ही ये संपन्न क्यों होते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि राजस्थान में थार का मरुस्थल है। कौन सा मरुस्थल है? थार का मरुस्थल भी पाया जाता है। कहाँ पर? राजस्थान में। जितने भी विद्यार्थी, आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो थार का मरुस्थल है, पहले यहाँ टेथिस सागर था, वो तो नष्ट हो गया, तो कौन आ गया? थार का मरुस्थल आ गया। और थार का मरुस्थल अपन के भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है। प्रिय विद्यार्थियों, थार का मरुस्थल राजस्थान में, कहने का मतलब भारत में भी है और पाकिस्तान में भी है। एक प्रश्न यहाँ पर आपको ओल्ड जीके का भी तैयार हो जाएगा कि थार के मरुस्थल को पाकिस्तान में क्या कहते हैं, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, पाकिस्तान में इसे कहते हैं चोलिस्तान। क्या कहते हैं? चोलिस्तान। यहाँ पर इसको भी याद रख सकते हैं कि पाकिस्तान में थार के मरुस्थल को क्या कहा जाता है? चोलिस्तान कहा जाता है। और जितने भी अब तक परीक्षण हुए, चाहे वो इंदिरा गांधी ने करवाया है, चाहे अटल बिहारी वाजपेयी ने करवाया है, आपको पता होना चाहिए इंदिरा गांधी जी ने, गांधी जी ने सबसे पहले परमाणु परीक्षण कब करवाया था? तो 1974 ईस्वी में करवाया था। कब करवाया था? 1974 ईस्वी में। और आपको पता होना चाहिए कि 1974 ईस्वी में कहाँ पर करवाया? यहीं पोखरण में करवाया। आपसे प्रश्न आ जाए अटल बिहारी वाजपेयी जी ने परमाणु परीक्षण कब करवाए थे? तो 11 मई को करवाए थे। 11 मई 1998 को करवाए और 13 मई 1998 को दो बार करवाए थे। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि अभी 27 अक्टूबर 2020 को टैंक रोधी मिसाइल का अंतिम परीक्षण राजस्थान के पोखरण में किया गया। ये सभी मिसाइलें लिखी हुई है। आपको ये भी पता होना चाहिए इन सभी मिसाइलों को बनाने वाले कौन थे? APJ Abdul Kalam थे। कौन थे?
एपीजे अब्दुल कलाम। तो एपीजे अब्दुल कलाम ने ही, इसीलिए एपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है एपीजे अब्दुल कलाम। और इन्होंने कौन सी मिसाइल बनाई थी? तो आपको फोटो से भी पता लग गया होगा कि कौन सी मिसाइल बनाई थी। नाग नामक मिसाइल, नाग नामक मिसाइल बनाई, त्रिशूल भी बनाई थी, पृथ्वी बनाई थी और अग्नि भी बनाई थी। लेकिन आपसे हाल ही में जो परीक्षण हुआ है वो किसका हुआ है? नाग का। किसका हुआ है? तो नाग का अंतिम परीक्षण किया जा चुका है और इसे सेना आर्मी को भी सौंप दिया गया है, जिससे कि भारत की सुरक्षा की जा सके। और आपको पता होना चाहिए कि सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी होती है वो अपने देश की क्या होती है? सुरक्षा, मतलब राष्ट्र हित सबसे बड़ा हित होता है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। थार का मरुस्थल युवा मरुस्थल कहलाता है, पाकिस्तान में चोलिस्तान कहते हैं। आपको पता होना चाहिए इंदिरा गांधी जी ने सबसे पहले परमाणु परीक्षण 1974 में और अटल बिहारी वाजपेयी ने 1998 में ये परमाणु परीक्षण करवाया था। चलिए अगला प्रश्न देखिए विद्यार्थियों, केवड़िया, पता लग गया होगा केवड़िया किस राज्य की बात चल रही है। पहले शब्द से ही पता लग गया कि केवड़िया है तो किसी न किसी राज्य की बात है। केवड़िया को देश की पहली इलेक्ट्रिकल व्हीकल सिटी, आप कहेंगे साहब अभी मोटरसाइकिलें आ रही है, बस भी आ गई है, अपन के फोर व्हीलर गाड़ियां भी आ गई है जिनमें कार है, सभी इलेक्ट्रिकल सिटी आ गई। क्यों आ गई है? क्योंकि पेट्रोल के दाम भी अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में भी ज़्यादा है और अपन के राजस्थान और भारत में भी ज़्यादा है। तो आज भारत सरकार भी ये सोच रही है कि इलेक्ट्रिकल जो व्हीकल सिटी के रूप में भी विकसित किया जाए, इलेक्ट्रिकल वाहन भी चलाए जाए। आपको देखिए ये कार से आप देख सकते हैं, ये कार चार्ज हो रही है। क्या हो रही है? ये चार्ज हो रही है। ऐसा नहीं है कि इसमें पेट्रोल डाला जा रहा हो, ये क्या हो रही है? लाइट से चार्ज हो रही है। चलिए अच्छी बात है, लाइट से चार्ज हो रही है। मोटरसाइकिल तो आपकी गंगापुर सिटी में भी आ चुकी है। हाँ जी, के रूप में विकसित किया जा रहा है, जो किस राज्य ने सबसे ज़्यादा बढ़ावा दिया है? कहने का मतलब प्रश्न को एक बार दोबारा से समझिए। केवड़िया, तो आपको पता होना चाहिए कि केवड़िया कोई स्थान है। केवड़िया को देश की पहली इलेक्ट्रिकल व्हीकल सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है। सॉरी, केवड़िया एक किसका नाम है? शहर का नाम है। किसका नाम है? शहर। शहर कहने का मतलब नगर का नाम है। तो आपको ये पता होना चाहिए सबसे पहले तो कि केवड़िया किस राज्य में है। तो राजस्थान में केवड़िया कहीं नहीं है, खूब पढ़ा होगा आपने। गुजरात में, गुजरात ही इसका आंसर है। केवड़िया कहाँ पर है? गुजरात। महाराष्ट्र और दिल्ली इसका कोई ऑप्शन नहीं है, याद रह जाएगा विद्यार्थियों। और सबसे अधिक विकसित राज्यों की श्रेणी में वर्तमान में कौन सा है? गुजरात है। दूसरे राज्य पर कौन सा है? महाराष्ट्र है। अगर केंद्र शासित पूछा जाए तो आपको चंडीगढ़ करना है विद्यार्थियों।
आप कभी कभी कर देते हैं दिल्ली को। दिल्ली राष्ट्र राजधानी है, लेकिन वर्तमान में विकसित रूप में कौन है? तो आपको वो चंडीगढ़ करना है। और सबसे अगर साफ शहर पूछा जाए तो आपको कौन करना है? इंदौर करना है। कौन करना है? इंदौर। और आपको ये भी पता होना चाहिए किस नदी के किनारे है, तो क्षिप्रा नदी के किनारे। कौन सा? इंदौर। आपको पता भी होना चाहिए इंदौर किस राज्य में, तो मध्य प्रदेश राज्य में। और केवड़िया कहाँ पर है? तो गुजरात राज्य में। क्लियर हो जाएगा। ये स्वच्छ सिटी भी आपको याद रखनी है कि स्वच्छ शहर कौन सा है? इंदौर है। अभी भी इंदौर ही है, कई बार ये दोबारा से भी इंदौर बन चुका है स्वच्छ शहर के रूप में। और स्वच्छ भारत मिशन में इसी ने सबसे अच्छा खिताब जीता है। किसने? इंदौर ने। चलो अगला प्रश्न आपके सामने, छठा प्रश्न। प्रिय विद्यार्थियों, जो प्रश्न आपको अच्छे लगे सभी एग्जाम में आने की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और किसी प्रकार का अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके नहीं भी पूछ सकते हैं। अगर आपको ये अच्छा लग रहा हो तो आप अपने दोस्तों को भी बताएं और इस वीडियो को लाइक भी करें। हाल ही में, हाल ही का मतलब आपको पता लग गया कि करंट का ही प्रश्न है। हाल ही में तट रक्षक, तट जानते ही है आपको, मैं इधर तट बना देता हूं, ये भारत है और इस भारत में ये पूर्वी तट है। कौन सा तट है? पूर्वी तट। अगर किसी ने नहीं देखा हो तो देख लो, पहली बार अगर कोई विद्यार्थी पढ़ रहा हो।
मार्कर कर दो
और ये कौन सा है? पश्चिमी तट। कौन सा तट है? पश्चिमी तट। चलिए अपन
सेकंड वाला, नीचे वाला सेकंड है।
पश्चिमी तट है। कौन सा तट है? पश्चिमी तट है। आपको पता लग गया, ये पश्चिमी तट है और ये पूर्वी तट है। चलिए, तटवर्ती अपतटीय गश्ती पोत, गश्ती का मतलब गश्त करने वाला जहाज को सुरक्षा के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, आपको पता लग गया कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है, अजीत डोभाल जी है, द्वारा भारतीय सेना में कमीशन किया गया है। तो किसको भेजा गया है, आपको यहाँ पर यह जवाब देना है। सुरक्षा नाम है इस जहाज का, सजग नाम है, करंज नाम है और या INS Karanj नाम है। जल्दी से बताएंगे इसका, तो आपको कौन है इसका नाम, जल्दी से। पहले तो आप यहाँ पर ये जानकारी लेंगे कि पूर्वी तट पर तो कितने राज्य हैं, 4, और पश्चिमी तट पर कितने राज्य हैं, 5। तो पहला जो अपन ने देखा कि हमारे जो तटीय राज्य है, तटीय राज्यों की संख्या कितनी है, तो तटीय राज्य 9 है। कितने हैं तटीय राज्य भारत के, कितने हैं, 9। यहाँ पर एक लाइन और लिख रहा हूं मैं आपको, कभी भी अगर आपसे तटीय सीमा पूछी जाए, भारत की अगर तटीय सीमा पूछी जाती है तो आपको करनी है 6100 किलोमीटर। कितनी करनी है? जो 9 राज्यों से लगती है सीमा उसको कहते हैं तटीय सीमा। लेकिन विद्यार्थियों कई बार आप गलती कर देते हैं। थोड़ा अगला प्रश्न जब मैं बोलूँ आपसे तो उसको अच्छे ढंग से सुनना है आपको।
तटीय सीमा के अलावा भी पूछी जाती है, और एक वो सीमा आती है, उस सीमा का नाम है जलीय सीमा। कौन सी सीमा आती है? जलीय सीमा। अगर कभी भी आपसे जलीय सीमा पूछे भारत की तो 7516 पॉइंट कितना करना है? 6 करना है। 7516.6 किलोमीटर कौन सी सीमा है? जलीय सीमा। दोनों में डिफरेंस याद रखना है। जलीय सीमा अलग होती है, तटीय सीमा अलग होती है। तटीय सीमा जो हमारे ये तट से लगी हुई है, एक बार मैं तटों के नाम बोल देता हूँ। ये कोकण तट है, ये केनरा तट है, ये मालाबार तट है और ये कोरोमंडल तट है। एक बार फिर से सुनिए और लिख भी सकते हैं आप। पूर्वी तट को हम कहते हैं कोरोमंडल तट। क्या कहते हैं? पूर्वी तट का उपनाम है कोरोमंडल तट। जबकि पश्चिमी जो तट है उसके तीन उपनाम है। पहला है कोकण तट, गुजरात से गोवा तक। दूसरा है केनरा तट, गोवा से मैंगलोर तक। मालाबार तट है मैंगलोर से कन्याकुमारी तक। तो तटों के नाम आपको याद ही हो गए होंगे। हाँ, मैं यहाँ पर बंदरगाहों के भी नाम बोल देता हूँ। कांडला बंदरगाह पड़ता है गुजरात में। कहाँ पड़ता है? गुजरात में पड़ता है, जिसका नाम बदल करके नहीं भारत सरकार ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय कर दिया है 2017 से। याद हो गया होगा। कांडला बंदरगाह गुजरात में है। न्हावा सेवा महाराष्ट्र में, इसको बॉम्बे बंदरगाह भी कहते हैं। इसका भी नाम बदल करके नहीं भारत सरकार ने पंडित जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कर दिया है। क्या कर दिया है? पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो कांडला कहाँ हो गया? गुजरात। न्हावा सेवा महाराष्ट्र, मैंगलोर हो गया कर्नाटक में और कोची हो गया केरल में। कोलकाता पड़ता है पश्चिम बंगाल में, पारादीप पड़ता है उड़ीसा में, विशाखापट्टनम पड़ता है आंध्र प्रदेश में और तूतीकोरन एन्नोर पड़ता है तमिलनाडु में। तो इसकी सुरक्षा के लिए, किसकी? इसकी सुरक्षा के लिए, इन तटों की सुरक्षा के लिए मैंने आपसे बोला कि इन बंदरगाहों की सुरक्षा के लिए, भारतीय तटों की सुरक्षा के लिए, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सुरक्षा के लिए, लक्षद्वीप की सुरक्षा के लिए एक अजीत डोभाल जी ने एक गश्ती पोत जारी किया है कि कोई भी लिट्टे संगठन वाले या कोई आतंकवादी भारत में घुसपैठ ना करे, और उसके लिए यह जहाज है। इस जहाज का नाम बताएंगे आप। प्रश्न आपको मैंने ओल्ड से इसको करंट से जोड़ा है और उस जहाज का नाम है क्या प्रिय विद्यार्थियों? सजग। क्या नाम है? तो सजग। सभी को इसको अच्छे सुरक्षा नहीं है। करंज, हाँ, INS, ये पनडुब्बी है। क्या है? पनडुब्बी। आपको पता लग रहा होगा मैंने यहाँ पर पनडुब्बियाँ क्यों डाली है, क्योंकि कई विद्यार्थियों ने पनडुब्बी पढ़ी होगी। अभी अखबार में जब पढ़ी होगी तो पनडुब्बी, यहाँ पर प्रश्न जहाज का भी है, चलो पनडुब्बी का भी आने वाला है। तो अगले प्रश्न पर इसका स्क्रीनशॉट ले लें, तटीय सीमा को भी याद कर लें। हाँ जी, चले आगे बढ़े। चलो स्थलीय सीमा भी लिखूं। चलो स्थलीय सीमा, स्थलीय सीमा अगर आप याद रखनी चाहें, भारत की स्थलीय सीमा 17 राज्यों से लगती है। कितने राज्यों से लगती है? 17 राज्य स्पर्श करते हैं स्थलीय सीमा पर, और यह है 15,106.6। 15,000 कितना? 106.6।
आपको यही याद रखनी है, लूसेंट में जो दे रखी है वो याद नहीं रखनी है, वो दे रखी है 15,200, तो उसको याद नहीं रखना है। आप गूगल पर भी सर्च करेंगे आपको यही मिलेगा 15,106 किलोमीटर स्थलीय सीमा है जो अपन के 7 देशों को स्पर्श करती है। चलिए अगला प्रश्न, तो इसका कौन सा आंसर हुआ था? सजग, लगा लेना इसका आंसर। अगला प्रश्न देखिए विद्यार्थियों, ये शानदार प्रश्न आपको इस मानचित्र से बता सकते हैं कि किसका मानचित्र है, किस राज्य का मानचित्र लगा हुआ है। इमेज देखेंगे अच्छे ढंग से, जल्दी से पहचान करेंगे, आपका राजस्थान तो नहीं है, कहीं दिल्ली तो नहीं है, कहीं भारत तो नहीं है, देखेंगे। हाल ही में नेहरू जूलॉजिकल पार्क को ISO certification दिया गया है, जो किस शहर को दिया गया है जल्दी से बताएंगे। इसमें आपको ये पता होना चाहिए कि किस राज्य है और इस राज्य में आपको एक शहर भी नजर आ रहा होगा। जल्दी से जल्दी से देखने की कोशिश करेंगे किसको दिया गया है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए एक शहर है हैदराबाद। कौन है? हैदराबाद। आपको ये भी पता होना चाहिए कि इस हैदराबाद को भारत सरकार ने ऑपरेशन पोलो के तहत मिलाया था, जिसमें आपने नाम सुना होगा, गृह मंत्री थे लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल, भारत के प्रथम। उन्होंने ऑपरेशन पोलो के तहत हैदराबाद को भारत में मिलाया था। यह हैदराबाद है, एक नदी है और उस नदी का नाम है मूसी नदी। कौन सी नदी? मूसी नदी के किनारे है। और आपको पता होना चाहिए ISO certification दिया गया है किस शहर को, तो इसी हैदराबाद को दिया गया है। किसको दिया गया है? हैदराबाद को, जो भारत के नगरों में से अभिन्न नगर माना जाता है। कौन? हैदराबाद। तो इसका आंसर आप क्या कर लेंगे? हैदराबाद। नेहरू जूलॉजिकल पार्क कहाँ पर? हैदराबाद में। ठीक है सर। विद्यार्थियों आगे आपको ये भी पता होना चाहिए कि हैदराबाद सर्वाधिक प्रदूषित हो चुका है। यहाँ का जो जलीय स्तर, जो पानी है, वो लगभग नगण्य स्थिति में पहुंच चुका है। तो इसके बारे में भी आपको पढ़ा होगा आपने करंट जीके में। चलिए, विज्ञान और प्रौद्योगिकी का ये टॉपिक चल रहा है, तो आपको यहाँ पर ज़्यादातर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के आने वाले हैं। वैसे हैदराबाद में कई करंट जीके के प्रश्न बन चुके हैं अभी हाल ही में, तो वो भी अपन अगले वाह में लेकर के नहीं आएंगे। आप जो करंट जीके देख रहे हैं प्रिय विद्यार्थियों, आप रोजाना ये वीडियो देखें, आपको हम रोजाना अपलोड करेंगे। और आपका इस वीडियो का उद्देश्य यह है कि आगामी जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं उन सब में आपका 100% जो करंट जीके है वो बिल्कुल सही जानी चाहिए। और अगर आपने कॉस्मोस से जुड़े रहे तो आपका कोई प्रश्न गलत नहीं होगा। आपका ज़्यादा समय भी नहीं लूँगा। हाल ही में कौन सा भारतीय नौसेना पनडुब्बी, मैंने आपसे कहा ना अभी मैंने जहाज बोला था, अब यहाँ पर पनडुब्बी आ चुकी है और दोनों ही आपने अखबारों में पढ़े होंगे, इसलिए भी आप थोड़ा सा प्रश्न को गलत कर सकते हैं। पनडुब्बी शामिल की गई है भारतीय नौसेना में। कौन सी पनडुब्बी को शामिल किया गया है? INS Kavaratti को किया गया, INS Karanj को किया गया, INS सजग को किया गया, INS सुरक्षा को किया गया। चलो मैंने ये सभी पनडुब्बियों के नाम लिख दिए।
जितने भी ये आपको नाम नजर आ रहे हैं चारों ही पनडुब्बियों के नाम हैं। जल्दी से बताएंगे कौन सा है जिसके तहत ये भारत की जो तटीय सीमा है इसकी सुरक्षा की जा सकती है। चलिए यहाँ पर इमेज नहीं थी तो मैं बना देता हूँ। ये है, दिख रहा है आपको बंगाल की खाड़ी। इधर की तरफ कौन सी खाड़ी है? बंगाल की खाड़ी है। और इधर कौन सा सागर है? अरब सागर है। और इन सागर की सुरक्षा इन पनडुब्बियों को दी गई है। ये नीचे कौन सा महासागर है? हिंद महासागर है। चलिए आपको ये भी पता होना चाहिए कि यहाँ पर ये अंडमान निकोबार द्वीप पाए जाते हैं, इस अरब सागर में लक्षद्वीप है। और आपको पता होना चाहिए कि लक्षद्वीप की राजधानी का क्या नाम है? कावारती। क्या है? कावारती है। तो यहाँ से आपको समझ में भी आ जाना चाहिए कि हाल ही में कौन सा भारतीय नौसेना पनडुब्बी भेदी युद्धपोत शामिल किया गया है, तो INS Kavaratti को ही शामिल किया गया है। आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं कि लक्षद्वीप की राजधानी कौन सी है? कावारती। और किस को ही युद्धपोत को शामिल किया गया, तो कावारती को। ये पनडुब्बी को भी डुबा सकता है और किसी भी जहाज से भी टक्कर लेने में पूर्ण सक्षम है, जो भारतीय जल सेना को ये युद्धपोत दिया गया है। तो कौन सा है? INS Kavaratti. Kavaratti से पता होना चाहिए किस देश, किस द्वीप की राजधानी है? लक्षद्वीप की राजधानी है। अगला देखिए साहब, आजकल जमाना टेक्नोलॉजी का है, सब कुछ कंप्यूटर के माध्यम से हो रहा है। आप जो भी देख रहे हैं वो भी कंप्यूटर के माध्यम से ही देख रहे हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि आजकल बहुत अच्छे कंप्यूटर आ रहे हैं, उनमें एक कंप्यूटर और आ चुका है। आप इस कंप्यूटर के बारे में जानकारी लेंगे। 2-3 दिन पहले आपने अखबार में ही पढ़ा होगा इस कंप्यूटर के बारे में। तो देखिए, हाल ही में ईरान ने अपना सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर कौन सा विकसित किया है? हाल ही में ईरान ने सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर कौन सा विकसित किया है? आपको उसका फोटो नजर आ रहा है, इस फोटो से आप पहचान करके नहीं बताएंगे कि ईरान ने कौन सा सुपर कंप्यूटर विकसित किया है। तो सुपर MS किया है, सुपर ईरान के नाम से किया है, माइक्रो कंप्यूटर के नाम से किया है, सिमोर्ग के नाम से किया है। जल्दी से आपका, मैं यहीं से अनुभव कर लूंगा किस किस विद्यार्थी का अच्छा जवाब आया है। तो देखिए, ये आपको कंप्यूटर नजर आ रहा है। ये इस प्रकार का कंप्यूटर है कि व्यक्ति को अगर नहीं भी जानता है तो व्यक्ति बोलता जाएगा, कंप्यूटर लिखता जाएगा। अब आपको टाइपिंग की भी परेशानी कम हो जाएगी। वैसे देखिए विद्यार्थियों, अभी ईरान ने किया, हो सकता है ये टेक्नोलॉजी इंडिया में भी कुछ दिनों बाद आ जाए। तो इसका नाम सुपर MS नहीं है, सुपर ईरान भी नहीं है, माइक्रो कंप्यूटर भी नहीं है, और इसका नाम है कौन सा? सिमोर्ग। क्या नाम है? सिमोर्ग। इसको अच्छे ढंग से याद करेंगे, सिमोर्ग है, सिमोर्ग। ईरान ने सिमोर्ग नाम का सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर हाल ही में विकसित किया है। तो आप सिमोर्ग को अच्छे ढंग से 100% ये किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा में आएगा, तो इसलिए इसका स्क्रीनशॉट भी ले ले। अगला प्रश्न आपके सामने, बहुत ही शानदार प्रश्न। दुनिया का पहला दुनिया का पहला आनुवांशिक रूप से संशोधित रबड़ प्लांट, तो रबड़ प्लांट तो आपने पहले भी पढ़ा होगा। हाँ जी, रबड़ प्लांट, हाँ जी, रबड़ प्लांट कहाँ पर लगाया गया है? तो आपने देखा होगा साहब, पहले अपन ने पढ़ा था केरल, सबसे पढ़ा, तो आपको यहाँ पर कौन सा केरल, केरल ऑप्शन भी है। तो जल्दी से बताइए विद्यार्थियों, आपने पिछली बार भी पढ़ा होगा, केरल पढ़ा होगा। पहले तो केरल में था, लेकिन यहाँ पर बोल दिया संशोधित, आनुवंशिक रूप से संशोधित रबड़ प्लांट कहाँ पर लगाया गया है, दुनिया का पहला। तो आपने देखा यहाँ तो केरल में तो वही पहले वाली प्रॉपर्टी से आ रहा था, कोई इस प्रकार का नहीं था, आनुवंशिक नहीं था। तो ये कहाँ पर लगाया गया है? असम में लगाया गया। कहाँ पर लगाया गया? असम में लगाया गया। केरल के बारे में आपने कई जानकारियाँ पहले भी ली होगी। चेरापूंजी, विद्यार्थियों आपने चेरापूंजी भी बहुत ज़्यादा पढ़ा होगा। सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मासिनराम है। कौन है? मासिनराम। मासिनराम मेघालय में पड़ता है। जब मासिनराम ऑप्शन में नहीं हो तो अपन सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन कर सकते हैं? चेरापूंजी। आप कहेंगे सर यहाँ पर ये वर्षा क्यों होती है मासिनराम मेघालय में? तो विद्यार्थियों यहाँ पर ये पहाड़ियाँ पाई जाती है गारो, एक पाई जाती है खासी और दूसरी पहाड़ियाँ पाई जाती है जयंतिया। जयंतिया ये पहाड़ियाँ ऐसी है जो मानसून जब इनमें फंस जाता है तो मानसून जब तक खाली नहीं होता है तब तक छोड़ती नहीं है और सर्वाधिक वर्षा कराती है। सर्वाधिक वर्षा। आप कहेंगे सर पहाड़ियाँ ऐसे वर्षा करा सकती हैं? बिल्कुल। अरावली पर्वतमाला है, ये आपने देखा कि मानसून के समानांतर पाई जाती है, इसी कारण से पश्चिमी राजस्थान में क्या नहीं होती है, वर्षा नहीं होती है। और यहाँ पर सर्वाधिक वर्षा कराने का जो मेन कारण है प्राकृतिक रूप से वो यही है, गारो, खांसी और कौन सी, जयंती की पहाड़ियाँ। तो आपको यहाँ पर आंसर कौन गया था? असम। एक बार असम में दुनिया का पहला आनुवांशिक रूप से संशोधित रबर प्लांट लगाया गया है। तो असम जो है आपने खूब पढ़े होंगे, सुबह सुबह असम की खुशबूदार चाय पीते होंगे। चाय भी सर्वाधिक कहाँ से आती है? असम से ही आती है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने, 11वां प्रश्न। हाँ जी, वर्तमान में जिससे संपूर्ण विश्व जूझ रहा है वही बीमारी आपके सामने है और इस बीमारी का प्रश्न आप सबसे पहले बताएंगे। हाल ही में WHO, सब जानते हैं WHO के बारे में तो हाँ, WHO Bharat में पाए गए कोरोना वायरस के दो वेरिएंट, ये वेरिएंटों के नाम है B.1. आपको 61 617.1 तथा यही है, आपको यहाँ पर दो कर दिया गया, क्रमशः क्या नाम दिया गया है? तो आपको ये कप्पा तथा डेल्टा नाम दिया गया, कप्पा तथा क्रेटर नाम दिया गया, कप्पा तथा वायरस नाम दिया गया, या वायरस या कोरोना नाम दिया गया। आपने खूब अखबारों में पढ़ा होगा कि अभी कह रहे होंगे कि ये आ चुका है वायरस, जिसके कारण हो सकता है कि पुनः लॉकडाउन लग जाए या तीसरी लहर आ सकती है। और वो तीसरी लहर की जो संभावना WHO ने बताई है उसमें उस वायरस का नाम है। विद्यार्थियों जल्दी से आप ये वायरस फोटो देख करके नहीं पहचान होंगे। पहले तो इसी वायरस से आपने देखा होगा बचपन में आप खूब खेले होंगे, इसी प्रकार की गेंद होगी, लेकिन ये चीन द्वारा ऐसा कहते हैं कि विकसित किया गया वायरस है और इसमें आया है, आपने ये नाम खूब सुना होगा, डेल्टा। कौन सा? और अभी जो नाम दिया गया कप्पा तथा डेल्टा। क्या है विद्यार्थियों? कप्पा तथा डेल्टा। एक बार फिर से सुन लेंगे, ये प्रश्न जरूर आएगा, 100% आएगा, क्योंकि कोरोना वायरस का एक प्रश्न हर एग्जाम में आ रहा है। हाल ही में WHO ने भारत में पाए गए कोरोना वायरस के वेरिएंट के क्रमशः क्या नाम दिया है? उस वेरिएंट को कप्पा और क्या दिया गया है? डेल्टा नाम दिया गया। डेल्टा तो आपने खूब पढ़ा है, एक और वायरस आप याद रख लेंगे, कौन सा? कप्पा। तो कप्पा और कौन सा? डेल्टा। डेल्टा में आप दो याद रखेंगे, कप्पा में आप एक याद रखेंगे। दो प्रश्नों को एक साथ जोड़ दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने। तो कप्पा और डेल्टा, इस कप्पा और डेल्टा की वर्तमान में पहचान भी नहीं हो पा रही है, इसमें खांसी जुकाम भी नहीं होते विद्यार्थियों। अगला प्रश्न आपके सामने, बहुत ही, आप जिस सब्जियों को खाते, किस राज्य सरकार ने ताजी सब्जियों की होम डिलीवरी के लिए, आपने देखा सभी चीजें आजकल तो ड्रेस भी होम डिलीवरी हो रही है, सब चीजें आजकल तो ऑनलाइन मंगा रहे, तो ताजी सब्जियों की भी home delivery MOMA market online application जारी किया है। तो किस ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर ताजी सब्जी भी ऑनलाइन मंगाई जाएगी? तो आपके असम है, मणिपुर है, गुजरात है, राजस्थान है, तो जल्दी से बताएंगे कौन सा है। देखिए विद्यार्थियों, एक तो आप कट कर सकते हैं कि राजस्थान में तो ऐसा अभी हुआ नहीं है, क्योंकि अपन राजस्थान के तो रहने वाले। अब अपन के पास में रहे कि साहब असम, असम में भी नहीं हुआ है, क्योंकि असम के बारे में तो अपन ने खूब पढ़ रखा है कि साहब ऑनलाइन के मामले में असम सबसे पीछे है। यहाँ पर चाय होती है, पहाड़ी वाला इलाका है, बहुत ज़्यादा है, आपने असम के बारे में खूब पढ़ा होगा। चलिए साहब, तो अब अपन के दो आए कि गुजरात और मणिपुर होना चाहिए। गुजरात विकसित राज्यों में आता है और यहाँ पर सर्वाधिक आपको ताज़ी सब्जी करनी है मणिपुर में। और आप कभी भी इसका आंसर मणिपुर नहीं करोगे, क्योंकि आपका एक ही दिमाग में बैठा हुआ है कि टेक्नोलॉजी अगर बढ़ा रहा है तो गुजरात बढ़ा रहा है, नहीं कि अब की में कौन, तो मणिपुर। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि सभी प्रकार के सामान, ताज़ी सब्जी का मतलब हो गया इससे जितने भी बड़े सामान हैं टेक्नोलॉजी के सभी, जितने भी अपन के खाने पीने के बर्तन वर्तन जो भी है सब ऑनलाइन दे रहा है कौन? मणिपुर। तो आपको इस प्रश्न को आपने ऐसे भी सुना होगा कि सर्वाधिक होम डिलीवरी ऑनलाइन एप्लीकेशन से करने वाला राज्य कौन सा है, तो मणिपुर भी कर देंगे। और आप ताजी सब्जियों का जो स्पेशल प्रश्न है वो भी कौन ही है? मणिपुर है। तो चलो अगला प्रश्न। हाँ जी विद्यार्थी, ये प्रश्न थोड़ा बड़ा है क्योंकि इसको ये प्रश्न 100% आएगा, राजनीतिक रूप से भी जुड़ा हुआ है। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल भारत सरकार का 45,696 करोड़ की लागत से भारतीय वायुसेना के लिए कितने हल्के लड़ाकू विमान, आपका प्रश्न का जवाब तो यहीं से आ जाना चाहिए, कितने हल्के लड़ाकू विमान और उस विमान का नाम क्या है? तेजस। तो भारत कौन सा विमान खरीद रहा है? तेजस। खरीद हेतु मंजूरी प्रदान की है, प्रश्न का जवाब आ चुका है, लेकिन इसमें एक उत्तर और जोड़ दिया गया है, जिसकी खरीद हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से की जाएगी। आपसे अगर प्रश्न आ जाए कि तेजस की खरीद किससे की जाएगी, तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से की जाएगी। कितने हैं वो लड़ाकू विमान जिनका नाम तेजस है? तो 53 खरीदेगा भारत, 83 खरीदेगा, 100 खरीदेगा या 120 खरीदेगा। जल्दी से इसका जवाब आना चाहिए विद्यार्थियों। और आपने देखा होगा कि भारत ने सबसे ज़्यादा राफेल खरीदे, अभी आपने पढ़ा कि पनडुब्बियां भी तैनात किए, अभी आपने पढ़ा कि युद्धपोत के लिए जहाज भी तैनात किए। क्यों? क्योंकि वर्तमान भारत सरकार की जो सरकार है वो सबसे ज़्यादा राष्ट्र सुरक्षा करना चाह रही है कि हमारा राष्ट्र चीन से आगे पहुंचे, अमेरिका से आगे बढ़े। और उन्होंने कितने, तो इसमें आंसर होगा 83। आपको पता होना चाहिए 83 क्या खरीदेगा? तेजस खरीदेगा। क्या खरीदेगा? तेजस खरीदेगा। कितने? 45,696 करोड़ की लागत से खरीदेगा, और जिसको केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मंजूरी भी दे दी है। और आपने मानसून सत्र में अभी समाचार सुने होंगे, टीवी पर भी देखे होंगे, तो उसमें इसकी मंजूरी मिल चुकी है और इसकी खरीद के लिए भी ये पूरा प्लान तैयार कर लिया गया है। अगला प्रश्न आपका, अब कम ही प्रश्न रहे विद्यार्थियों, जल्दी से अगला अपन देखेंगे। आपके हाल ही में किस राज्य ने पश्चिमी खासी हिल्स, अभी खासी जयंती की पहाड़ियां मैंने भी आपको बताई थी, खासी हिल्स जिले के पास सोरोपॉड डायनासोर की हड्डियों के जीवाश्म मिले। अगर कुछ देर पहले अगर आपने पहाड़ियां ध्यानपूर्वक सुनी होगी तो आप इसका उत्तर सही करोगे। जीवाश्म मिले हैं किसके? डायनासोर के। सोरोपॉड मेघालय में मिले, असम में मिले हैं, त्रिपुरा, सिक्किम में मिले और त्रिपुरा में मिले। तो आपको पता होना चाहिए सर्वाधिक वर्षा वाला मैंने थोड़ी देर पहले ही बोला था कि सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? मेघालय में होती है। और मेघालय में कौन कौन सी पहाड़ियाँ पाई जाती है? गारो भी पाई जाती है, खांसी भी पाई जाती है और जयंती की पहाड़ियाँ भी पाई जाती है। और आपको पता होना चाहिए इस प्रश्न में क्या डाल दिया गया था, इसमें पहले से ही डाल दिया गया क्या? खांसी, खासी हिल्स डाल दिया, तो खासी पहाड़ी की बात चल रही है और ये कहाँ पर होगी? मेघालय में। इस प्रश्न का आंसर तो मेघालय हो गया, लेकिन अगला प्रश्न आपने देखा है कि असम में जीवाश्म पार्क तो मिले किसके, लेकिन किसके नहीं मिले? डायनासोर के। तो किसके मिले हैं? आपने ये भी पढ़ा होगा। तो यहाँ से अभी आपने जब कभी सिंधु सभ्यता पढ़ी होगी तो सिंधु सभ्यता में घोड़े के अवशेष प्राप्त हुए थे हमें, और घोड़े के अवशेष हमें लोथल से प्राप्त हुए थे। लेकिन साहब अभी आपने कुछ दिनों पहले पढ़ा होगा कि हमें कहाँ से भी प्राप्त हुए?
असम से भी प्राप्त हुए हैं। तो पुरातत्व अगर मान लो खोजों में अपन पढ़ेंगे, सिक्किम, सिक्किम आपने देखा है जो चीन की बॉर्डर से लगा हुआ है। चीन से सर्वाधिक लड़ाई का कारण पहले आपने कहा डोकलाम विवाद है, लेकिन अब वर्तमान में लड़ाई का कारण कौन भी बनता जा रहा है? सिक्किम, क्योंकि सिक्किम की जो सीमा है उसमें घुसपैठ भी कर रहा है कौन? चीन भी कर रहा है। त्रिपुरा, त्रिपुरा वह राज्य है जो बांग्लादेश से 3 ओर से घिरा हुआ है। बांग्लादेश से कितनी ओर से घिरा हुआ है? 3 ओर से घिरा हुआ है। इसको भी याद रख सकते हैं, बांग्लादेश से 3 ओर से घिरा हुआ राज्य कौन सा है? तो वो अपन कौन कर सकते हैं? त्रिपुरा, जिसकी राजधानी कौन सी है? अगरतला। सिक्किम की राजधानी कौन सी है? गंगटोक। और असम की राजधानी क्या है? दिसपुर। और मेघालय की क्या है? शिलांग। चलो अगला प्रश्न, इसका आपको स्क्रीनशॉट भी लेना विद्यार्थियों, क्योंकि ये प्रश्न बहुत शानदार है जिसका आंसर मेघालय। अगला प्रश्न आपके सामने, इसका जवाब आप देंगे जल्दी से। चीन
हेलो,
अपना पहला क्रू मिशन मंगल पर भेजने की योजना कब के लिए बनाई है? तो चीन अभी आपको ये आगे भी आएगा भविष्य में, हाँ, इसको आपको जवाब देना है, घर से देखना है आपको, कल मैं इसका जवाब दूंगा।
इस दे दो क्वेश्चन
चीन ने अपना पहला क्रू मिशन मंगल पर भेजने की योजना बना ली है।
कमेंट करके बताओ।
आप इसको कमेंट करके नहीं बताएंगे, वर्ष 2022 में भेजेगा, वर्ष 2023 में भेजेगा, वर्ष 2024 में भेजेगा, वर्ष 2025 में भेजेगा, कब भेजेगा? जो इसका कमेंट करेगा कल उसका हम नाम लेंगे, और कमेंट करने वाले जो भी होंगे उनमें से 3 विद्यार्थियों का नाम लेंगे।
इस प्रश्न को अच्छे से देख लो।
तो हाँ, इस प्रश्न को आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
एक बार फिर मैं कह रहा हूँ, मैं यूँ कहता हूँ कि ये भी कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी और इसमें क्या टॉपिक मुझे पढ़ाने चाहिए। अगर करंट अफेयर में कोई आप नया लेटेस्ट एग्जाम एसएससी की एग्जाम चल रही है उसके हिसाब से कोई पढ़ना चाहता है तो बता।
देखिए विद्यार्थियों, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, और आप हमें सुझाव भी दे सकते हैं कि हम करंट जीके में क्या सुधार करें, किस प्रकार के टॉपिक पढ़ाएं जो आगामी प्रतियोगी परीक्षा में आए। हम हमारे लेवल पर तो अच्छे टॉपिक लेकर के नहीं आ ही रहे, लेकिन देखिए कहते हैं ना कि सबकी राय जरूरी है। अगर आप कुछ अच्छे सुझाव हो आपके तो कमेंट बॉक्स में लिखें, आपको वीडियो कैसी लगी वो भी, और इसके कमेंट्स में जवाब भी दें। जिन विद्यार्थियों के कमेंट सबसे पहले आएंगे उनमें से कम से कम 3 विद्यार्थियों का हम नाम भी लेंगे। अगर लगातार कमेंट उन विद्यार्थियों के आते जाएंगे तो हम उनको कुछ दिनों बाद यहाँ पर बुला करके नहीं आपके सामने ऑनलाइन भी बुलाएंगे। तो एक बार इसका आंसर आपको कल देना है, एक बार फिर से सुन लीजिए। चीन ने अपना पहला, ये मैं नहीं है, ये ने है, चीन ने अपना पहला क्रू मिशन मंगल पर भेजने की योजना कब के लिए बनाई है? तो आपको ये सन बताना है कब के लिए बनाई है। Thank you विद्यार्थियों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ने के लिए कॉस्कॉम जो ऐप है उस पर जाइए, वहाँ पर इंस्टॉल करिए। Thank you विद्यार्थियों।